हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम है अमित यादव और आपका फिर से स्वागत करता हूँ मेरे इस एक नए वीडियो में। दोस्तों आज हम पढ़ने वाले हैं broader meaning of the democracy. अगर मैं थोड़ा तेज़ बोलूँ तो वीडियो को थोड़ा स्लो कर लीजिएगा। देखिए, पहले हम पिछले वीडियो में तक हम पढ़ चुके हैं कि democracy का डिफिनेशन क्या है, democracy के फीचर्स क्या है, democracy के फीचर्स पर कुछ कंट्री के एग्जाम्पल्स भी देखे, democracy का क्या डिसएडवांटेज है, democracy का क्या फ़ायदे हैं, सब कुछ हमने कवर कर चुका है। लगभग इस CHAPTER के हम लास्ट टॉपिक पर पहुंच चुके हैं और इस वीडियो में हम बताएंगे कि democracy का एक संक्षेप में क्या अर्थ है। तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो देखिए, समझने की कोशिश कीजिए broader meanings of the democracy. तो देखिए क्या हुआ था, जब democracy आई, लोगों के पूरे विश्व में लोगों को democracy से प-, अ, मतलब कि democracy को जानने लगे कि democracy क्या है। तो democracy जब आई तो रिप्रेजेंटेटिव भी लोग बनने लगे, रिप्रेजेंटेटिव democracy आई। रिप्रेजेंटेटिव democracy का क्या मतलब है, जैसे अब हम लोग हैं तो हम लोग तो इतना तो हमारे पास समय नहीं है कि हम जाएं फिर हम डिसीजंस लें जिसे और सभी लोग को इतना बैठे, तो हम क्या करते हैं, अपने रिप्रेजेंटेटिव को खड़ा करते हैं, वोट देकर उन्हें अपने रिप्रेजेंटेटिव बनाते हैं और वो हमारे रिप्रेजेंटेटिव पूरे जो हम देश के, अ, देश के, अ, मतलब कि दो देश की भलाई के लिए जो मतलब मीटिंग्स होती हैं, जो मीटिंग्स होती हैं पार्लियामेंट में, वहाँ पर जाते हैं, वहाँ पर डिस्कशन होता है, ये सब हम अपने रिप्रेजेंटेटिव को खड़ा करते हैं। अब इतना समय तो नहीं है कि सभी लोग जाएं। तो देखिए, why representative democracy is necessary, representative democracy is necessary क्यों है, क्वेश्चन बन सकता है। और मैं आपको बता देता हूँ, large number of the people practically impossible to include all in the decisions making power. अब देखिए, मैंने वही बात बताया कि इतनी बड़ी देश है, उसमें इतनी ज़्यादा जनसंख्या है, तो ये इतना इम्पॉसिबल है, ये बहुत ही इम्पॉसिबल हो ही नहीं सकता कि इतनी बड़ी जनसंख्या को एक जगह पर बैठा कर वहाँ पर उनको डिस्कशन किया जाए और फाइनल डिसीजंस लिया जाए। तो इसकी वजह से क्या करते हैं, हम लोग अपने रिप्रेजेंटेटिव खड़ा करते हैं और रिप्रेजेंटेटिव जाते हैं और डिस्कशन होता है और फाइनल डिसीजंस बनती है। People does not have the time, desire or skill to take the decision. और सभी पीपुल्स के पास इतना टाइम भी नहीं है क्योंकि घर चलाना है, और स्किल्स भी नहीं होता है, कितने लोगों के पास इतना, अ, इतना मतलब कि पढ़े लिखे नहीं होते तो उन्हें इतना समझ नहीं होता कि किसे चुनना चाहिए किसे नहीं। तो इतना लोगों के पास समय नहीं है, इतना स्किल नहीं है कि वो एक फाइनल एक डिसीजंस ले सकें देश की भलाई के लिए, जिसकी वजह से हम अपने रिप्रेजेंटेटिव को खड़ा करते हैं, जिसे हमें लगता है कि ये हमारे भलाई में काम करेगा, उसको खड़ा करते हैं और वो वो हमारे, अ, डिसीजंस को, अ, फाइनल डिसीजंस लेते हैं। तो देखिए, अब हम एक, अ, टॉपिक एक और बात कर लेते हैं, democracy versus good democracy. Democracy क्या है और गुड democracy क्या है। दफ-, इसमें democracy और गुड democracy, democracy भी और गुड democracy, तो इसमें अंतर क्या है। तो देखिए, democracy क्या होती है, democracy और good democracy, consultation and consent of all those who are affected by the decisions.
मतलब का क्या रहा है, consultations and consent of all those who are affected by the decisions. वह लोग जो डिसीजंस को, डिसीजंस को चाहते हैं कि यह डिसीजंस होना चाहिए, मतलब कि गलत है, जिसकी वजह से क्या होता है कि democracy में लंबे समय तक डिस्कशन होता है, लोग हर लोगों से डिस्कशन किया जाता है कि ये सही है कि नहीं, और उसके बाद ही एक फाइनल डिसीजंस लिया जाता है। इसका एक बहुत ही बड़ा फ़ायदा है। No country is perfect democracy, we people make it. देखिए अब यहाँ पर क्या करने की कोशिश कर रहा है, ये पॉइंट आपको बहुत ही बहुत ही अच्छा है। No country is the perfect country, कोई भी democracy, कोई भी ऐसी कंट्री नहीं है जो कि एक परफेक्ट democracy हो शुरू से ही। Democracy, परफेक्ट democracy कौन बनाता है? हम पीपुल। अगर हम चाहें तो एक democracy बन भी सकती है और democracy नहीं भी हो सकती है। मतलब कि हम चाहें तो देश को आगे बढ़ा भी सकते हैं और देश को नहीं पीछे भी गिरा सकते हैं, क्योंकि अगर हम अपने, अपने भलाई के लिए अपने रिप्रेजेंटेटिव को चुनते हैं जो हमारे भलाई में काम करे तो, तो, तो देश का विकास होगा, नहीं तो वो अगर अपने बारे में ही सोचने लगेगा तो, तो देश का विकास मुश्किल है। तो ये ऐसे यहाँ पर इस टॉपिक से हमारा चैप्टर ख़त्म होता है। इस इस चैप्टर के नोट्स आप हमारे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाउनलोड कर सकते हैं। चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें क्योंकि हैंड रिटन नोट्स है, आपको समझाते हैं। देखिए अगर आप एक छोटा सा वीडियो देखकर उससे समझ लेंगे तो उससे कोई फ़ायदा नहीं होगा, क्योंकि आप सोच रहे होंगे कि इस बार एमसीक्यू आएंगे तो इस बार तो हमारा मौज ही मौज है, हमें पढ़ेंगे नहीं तभी कुछ डेट याद कर लेंगे, हमें आ जाएगा। पर इस ख्याली पुलाव में मत रहिए, क्योंकि इस बार इस बार से पेपर एग्ज़ाम और भी टफ हो जाएंगे, क्योंकि जब तक आप चैप्टर को पूरे अच्छे तरह से समझे नहीं रहेंगे तब तक कहीं से भी एमसीक्यू आ जाएंगे, आपको समझ में नहीं आएगा कि कहाँ से आगे आए। छोटा सा वीडियो देख लेंगे जिसमें पूरे आपको समझ में नहीं आएगा, तो इससे आपके लिए बहुत ही आ, मतलब कि दिक्कत हो सकती है। इसीलिए मैं सब चीज़ को डिटेल में बनाता हूँ और नोट्स भी आपको देता हूँ कि आप बाद में रिवीजन कर सके। तो नोट्स को डाउनलोड कीजिए, पढ़िए रहते। और अगले वीडियो में, अगले वीडियो से हम देखेंगे कॉन्स्टिट्यूशनल डिजाइन जो Civics का चैप्टर टू है। तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें उस वीडियो को नोटिफिकेशन के लिए, क्योंकि जो चैप्टर टू है वो भी हमारे एग्जाम में।